हलो अब्रीवर, वेलकम टू माय चैनल है, डॉक्टर सारी रिपोर्ट देख रहे हैं, सब एक बार ठीक से देखकर किलियर बताएंगे, तब वनराज कहता है, कुछ भी हो, देकिन है तो मेरा ही बच्चा, और ये कहते ही रोने लगता है, वनराज को समझाते हुए, अभी कहता है, मैं समझ सकता हूँ, जब मेरी को जरा सी खरोच आती है, तो मैं घबरा जाता हूँ, तो तुम्हें और अनु को तोशु को इस हालत में देखकर कैसा लग रहा होगा, समझ सकता हूँ मैं, इसके बाद जैसे ही डॉक्टर बाहर आते हैं, अनुझ पूचता है, डॉक्टर कैसा है तोशु, जिस पर पापा को कहता है, तुम कैंटीन से कुछ खा लेना, और सब को खिला देना, और तुम यहां की जिंदा बिल्कुल मत करो, इतने में ही छोटी अनुपापा कहते हुए अंदर आती है, और कहती है, ममी कहा है, मुझे प्रोजेक्ट बनाना है, तब अनुच छोटी अनु को बत तो छोटी अनु कहती है, ममी तो करवा देती है, तो अनुच कहता है कि ममी को सब आता है, तो वो कहती है, हाँ आता है, तब यह सब सुनके माया आती है, और कहती है, ममी नहीं है, तो क्या हुआ, मा तो है न, वहीं डॉक्टर बहार आता है, तब अनुपमा डॉक्टर पर च इसको सुनते ही अनुपमा बेहोश हो जाती है, फिर वही अनुपमा तोशु को कहने लगती है कि क्या तेरे माबाप होकर हमने कुछ गलती कर दी है क्या, हमेशा क्यों सजा देते हो, तेरी भी बेटी है ना, अगर वो यही करे तो कैसा लगेगा, उसके लिए उठ जाता तू, वही इधर माया अनुच को फोन करके तोशु की हालत के बारे में अनुच को बताती है, और अनुच फिर छोटी को स्कूल छोड़ने जाता है, जहां छोटी माया को ले जाने के लिए जिद करती है, माया और अनुच को साथ देखकर अनुपमा को काफी बुरा लगता है, वह झाल झाल